क्या बहुत सारे लोगों की तरह आपके मन में भी ये सवाल है कि आप NLP तो सीखना चाहते हैं, लेकिन आपको ये क्लैरिटी नहीं है कि NLP को लर्न करने के बाद इस फील्ड में एक सक्सेसफुल करियर बनाया जा सकता है या नहीं, या आप उस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं जिन्होंने कहीं और से NLP सीखी है, not from my programmes, और आज आप कंफ्यूज हैं कि मैं NLP सीखने के बाद NLP सिखाऊं, मैं अपने खुद के ट्रेनिंग प्रोग्राम्स डिज़ाइन करूं, या आपने अपने खुद के ट्रेनिंग प्रोग्राम्स या मॉड्यूल्स डिज़ाइन भी किए हैं लेकिन आज आप स्ट्रगल कर रहे हैं सफिशिएंट नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स को अपने प्रोग्राम में इनरोल करने के लिए। अगर आप इसमें से किसी भी कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। ये आपकी बहुत सारी कन्फ्यूजन्स को दूर कर देने वाला है और आप क्लैरिटी के साथ अपने लाइफ के सही डायरेक्शन में आगे बढ़ पाएंगे। मेरा नाम वेद है, मैं लास्ट टेन ईयर से in the field of mind programming work कर रहा हूं और मैं आपको welcome करता हूं Program Your Mind organisation में। इसके पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं चाहता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें so that you can watch every video. अब सबसे पहले समझते हैं NLP, जो एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल साइंस है, which stands for neuro linguistic programming, यानी कि वो लैंग्वेज जिससे आप अपनी न्यूरोलॉजी को, अपने माइंड को प्रोग्राम कर सकते हैं, उसे NLP कहते हैं। तो क्या इस फील्ड में वाकई में करियर बनाया जा सकता है? तो इसका आंसर मैं आपको देता हूं कि आज आप दुनिया में जितने भी बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल लोगों को देख रहे हैं, आज हर वो इंसान NLP को यूज़ कर रहा है। कंपनीज जैसे कि गूगल, एप्पल या जिस भी बड़ी कंपनी को आप जानते हैं, जिस भी बड़े ब्रांड को आप जानते हैं, कहीं ना कहीं वहाँ पे NLP की चीज़ों को यूटिलाइज़ किया जा रहा है, उन स्किल्स को यूज़ किया जा रहा है, राइट। अगर आप ट्रेनिंग, Counseling, Coaching इस फील्ड की बात करें तो दुनिया का कोई भी ऐसा बड़ा ट्रेनर नहीं है जो NLP की स्किल्स को यूज़ ना कर रहा हो, चाहे वो एंथनी रॉबिन्स हो या कोई भी और, राइट। तो ये सब कुछ क्यों हो पा रहा है? क्योंकि उन्होंने NLP की नॉलेज को लर्न किया है, इंटीग्रेट किया है खुद के अंदर और उसे यूटिलाइज कर रहे हैं रिजल्ट प्रोड्यूस करने में। तो NLP के फील्ड में डेफिनेटली करियर बनाया जा सकता है, इसको लर्न करके रिजल्ट्स प्रोड्यूस किए जा सकते हैं। लेकिन अगला क्वेश्चन होता है हाउ, ये कैसे पॉसिबल है? उसके लिए आपको ये समझना पड़ेगा कि NLP को लर्न करने के बाद करना क्या चाहिए। जैसा मैंने बोला, एक कैटेगरी उन लोगों की है जिन्होंने कहीं और से NLP सीखी है, उनके लिए भी ये बात बहुत ही ज़्यादा रेलिवेंट है। तो ध्यान से समझिएगा कि जब आप NLP को लर्न करने के बाद NLP सिखाने के लिए बाहर निकलते हैं तो आप उन लोगों के साथ कम्पीट कर रहे हैं जो ऑलरेडी NLP में ब्रांड हैं। तो लोग आपके पास जाने की बजाय उनके पास आसानी से चले जाते हैं जो ऑलरेडी अपने आप को स्टैब्लिश कर चुके हैं, जो इंडिया में एक सक्सेसफुल NLP कोच या ट्रेनर की तरह नज़र आ रहे हैं। तो आपको कुछ स्किल्स पता होनी चाहिए, आपको कुछ स्ट्रैटेजी पता होनी चाहिए कि उस कंपटीशन के बावजूद भी आप अपने आप को सक्सेसफुल NLP Trainer कैसे बना सकते हैं। मैं अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ वो सारी चीज़ें शेयर करता हूँ।
सेकेंड, आपको ये समझना है कि द बेस्ट वे इज़ कि आप NLP को लर्न करिए और NLP को लर्न करने के बाद जिस चीज़ में आपका खुद का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है पहले से, जैसे वो हीलिंग हो सकती है, वो पेरेंटिंग हो सकती है, वो रिलेशनशिप हो सकता है, वो मोटिवेशनल स्पीकिंग हो सकती है, वो पब्लिक स्पीकिंग हो सकती है, या वो Coaching हो सकती है, या कोई भी और ऐसी चीज़ जिसमें आप पहले से स्किल्स रखते हैं, उसके साथ आप अपनी NLP की नॉलेज को कंबाइन करिए। हमेशा मैं अपने पार्टिसिपेंट्स को ये कहता हूँ कि NLP सीख के NLP सिखाना जो डिसीज़न है वो भी एक अच्छा डिसीज़न है, लेकिन वो किन लोगों के लिए है वो अभी मैं थोड़ी देर के बाद बताऊंगा। मेजॉरिटी ऑफ लोगों को करना ये चाहिए कि NLP को लर्न करने के बाद जो एग्जिस्टिंग आपके पास स्किल है या जिसमें आपका बहुत ज़्यादा इंक्लिनेशन है, उसमें आपको NLP की लैंग्वेज को, NLP की नॉलेज को इंटीग्रेट करना चाहिए, कंबाइन करना चाहिए और एक ऐसा प्रोडक्ट क्रिएट करना चाहिए, एक ऐसा ट्रेनिंग मॉड्यूल क्रिएट करना चाहिए जिससे आप लोगों को सर्व कर सके। जब आप ऐसा करेंगे तो कोई भी आपका कॉम्पिटिटर नहीं होगा, क्योंकि पेरेंटिंग पे काम करने वाले बहुत लोग हो सकते हैं, Coaching देने वाले बहुत लोग हो सकते हैं, सक्सेस के ऊपर बात करने वाले लोग बहुत हो सकते हैं, मोटिवेशनल स्पीकिंग के ऊपर बात करने वाले लोग बहुत हो सकते हैं। लेकिन अगर इनमें से किसी भी स्किल को आपने NLP के साथ कंबाइन कर दिया तो that will become a unique combination. उस पर्टिकुलर स्किल को अगर आप एक नाम देते हैं, आप अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम का कोई यूनिक नाम देते हैं, डिज़ाइन करते हैं उसे उस तरीके से, तो वहाँ पे आपका कोई भी कंपटीशन होने वाला नहीं है, because you will not just be another NLP trainer और अनदर पेरेंटिंग कोच और parenting expert, you will be expert of your domain. और जब आप ये समझते हैं तो आप ये समझ जाइए कि आप कंपटीशन से ऑलरेडी बाहर आ चुके होंगे, आप अपनी जर्नी में आगे बढ़ जाएंगे, प्रोवाइडेड कि आपका जो कंटेंट है, जो आपका कोर्स है, वो वाकई में वैल्यू प्रोवाइड करने वाला हो। आज अगर आप वैल्यू नहीं प्रोवाइड करेंगे, you will be out of the business like this, क्योंकि बिजनेस में ट्रेनिंग, Counseling, Coaching, किसी भी और फील्ड में आज वो ही आगे बढ़ता रहेगा, वो ही आगे बढ़ पाएगा जो वैल्यू प्रोवाइड करेगा। जो वैल्यू नहीं प्रोवाइड करेगा, जल्दी ही उसके बारे में वर्ड ऑफ माउथ नेगेटिव हो जाएगा और लोग उसके पास आना बंद कर देंगे, right? So you need to understand this. और इसके लिए अगर आज आपको अंदर से डाउट आता है कि NLP को शायद मैं जानता हूं या जानती हूं, लेकिन उसको कंबाइन करके एक प्रोग्राम क्रिएट करना मेरे लिए मुश्किल हो रहा है, तो इसका मतलब है कि अभी भी आप NLP को सही तरीके से नहीं जानते। क्योंकि जिस चीज़ को आप अच्छे तरीके से जान लेते हैं उसे एक्सप्लेन करना आसान हो जाता है, सिंपल हो जाता है, और आपके लिए ऐसा ही होना चाहिए। अगर ऐसा आपके लिए नहीं हो रहा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा that come to my course, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत की है NLP को सिंप्लीफाई करने में। और आज जिन लोगों ने NLP मुझसे लर्न की है वो हमेशा एक बात कहते हैं कि द डे वन जब हमने NLP को स्टार्ट किया था and the day we have completed the course, we are not the same person. हमारे अंदर कुछ तो अंदर से बदल चुका है और आज हमें ये समझ आता है कि अपनी लैंग्वेज को कैसे यूज़ करना है, अपनी बॉडी लैंग्वेज को कैसे यूज़ करना है, सोचना किस तरीके से, अपने माइंड को प्रोग्राम कैसे करना है, आउटकम कैसे सेट करने हैं, स्ट्रैटेजीज कैसे बनानी है, आज वो ये सारी चीज़ों के साथ फैमिलियर हो चुके हैं और इसे लर्न करके वो अपनी लाइफ को इम्प्रूव कर रहे हैं। और मैं यही रिजल्ट आपके लिए भी चाहता हूँ, राइट। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान से समझिए और आप जब एक वैल्यूएबल कोर्स बनाएंगे, एक ऐसा कोर्स या एक ऐसा ट्रेनिंग मॉड्यूल बनाएंगे विच एक्चुअली प्रोवाइड्स वैल्यू, तो आपको कंपटीशन के फिक्र करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। People will enroll in your course provided you do it in a proper systematic manner. जो मेरा प्रोग्राम है उसमें मैंने NLP को सिखाया हुआ है और उसके बाद सिस्टम को एक्सप्लेन किया है कि आप अपने आप को इस मार्केट में प्लेस कैसे कर सकते हैं, क्या एग्जैक्टली आपको करना चाहिए जिससे आप एक अच्छे trainer, counsellor, coach, motivational speaker या इसमें से किसी भी फील्ड में आप जा सकते हैं और अपने आप को प्लेस करके अपने आप को ब्रांड बना सकते हैं, राइट। तो वो सारी चीज़ें मेरे कोर्स में डिटेल में अवेलेबल हैं, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और अभी डिस्प्ले हो रहा होगा। तो कोई भी वे आप चूज़ करिए and go for that course, आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। इवन इफ़ आपने NLP कहीं और से लर्न की है, still I recommend you come to my course and you will find the difference कि कैसे चीज़ें चेंज होती हैं, राइट। और आज मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप अपने आप को किस फील्ड में, यानी कि NLP को आप किस स्किल के साथ कंबाइन करेंगे और आप अपना ट्रेनिंग प्रोग्राम डिज़ाइन करेंगे। हाँ, और जाते जाते मैं एक सवाल का जवाब और दे देता हूँ कि वो कौन से लोग हैं जिन्हें NLP को लर्न करने के बाद NLP सिखाना चाहिए। वो वो लोग हैं जो मेरे जैसे हैं, यानी कि जिनका डीप इंटरेस्ट NLP को लर्न करने में, ह्यूमन माइंड एक्चुअली काम कैसे करता है, इसको सीखने में उनका मैक्सिमम मोटिवेशन है। वो अपनी ज़िंदगी में अगर कोई एक चीज़ करनी हो तो वो यही करेंगे कि वो अपने ह्यूमन माइंड को काम कैसे करता है, इस साइंस को एक्सप्लोर करेंगे, इसे लर्न करेंगे, उसे सिंप्लीफाई करेंगे और लोगों के साथ शेयर करेंगे, भले इस चीज़ के लिए पैसे मिल रहे हों या ना मिल रहे हों। तो ध्यान से समझिएगा, अगर आप इस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो कल आप भी NLP में ब्रांड बन जाएंगे, राइट। तभी आपको NLP लर्न करने के बाद NLP सिखाना चाहिए, अदरवाइज आपको NLP को लर्न करने के बाद एक स्किल के साथ कंबाइन करना चाहिए और आपको लोगों के साथ अपने वो यूनिक ट्रेनिंग प्रोग्राम को शेयर करना शुरू करना चाहिए, right. So my best wishes are with you and I would really like to see you inside the course. Live the life that you deserve.